यूएन में जब इज़रायल के प्रधानमंत्री benjamin netanyahu हिज़्बुल्लाह को चेतावनी दे रहे थे कि अब हर दिन रॉकेट हमला नहीं झेल सकते, लगभग उसी वक्त इज़रायली सेना ने लेबनान की राजधानी Beirut में टारगेटेड स्ट्राइक करके Hezbollah Chief हसन नसरल्लाह को निशाना बनाया। इस हमले की तस्वीरें भी सामने आ गई हैं, जिसमें ताबड़तोड़ मिसाइलें दी जा रही हैं। ये आपके स्क्रीन पर आप देख सकते हैं। हालाँकि हिजबुल्लाह के सूत्रों के मुताबिक ये खबर है कि हिजबुल्लाह चीफ इस हमले में जिंदा है। इस और इस पर ज्यादा जानकारी के लिए हमारे साथ हमारी सहयोगी Kadambini Sharma जुड़ रही हैं। कादम्बिनी, एक तरफ नेतन्याहू यूएन में बोल रहे थे और कुछ देर बाद ही ये हमला, अगर टारगेट Hezbollah Chief नसरल्लाह को बनाया गया है, इजराइल, अमेरिका और फ्रांस के सीज फायर की बात को एक तरफ रखकर पीछे हटता नहीं दिख रहा, ये साफ हो गया है।
बिल्कुल, ये बहुत बड़ा हमला है और बहुत एम्बिशियस हमला है। एक तरह से कोशिश की गई है कि जो प्रमुख हैं हिज़्बुल्लाह के, उनको खत्म करके हिज़्बुल्लाह को बिल्कुल तहस-नहस कर दिया जाए। तो ये टारगेटेड हमला था हिज़्बुल्लाह प्रमुख हसन नसरल्लाह के खिलाफ। ये खबरें आ रही हैं कि इज़राइल की जो खुफिया एजेंसीज थी, जो सेना थी, उनको ये अंदाजा था कि उस वक्त Beirut में हसन नसरल्लाह कुछ और सीनियर कमांडर्स के साथ वहां पर हिज़्बुल्लाह के हेडक्वार्टर्स में, जो कि कुछ रिहायशी बिल्डिंग्स के नीचे था, वहां पर वो मौजूद हैं और उनको निशाना बनाया गया। कम से कम 10 से 15 मिसाइल उस इलाके में दागे गए हैं, उस बिल्डिंग पर टारगेटेड हमला किया गया है। जो खबरें आई हैं उसके मुताबिक 4 से 6 इमारतें, जो रिहायशी इमारतें हैं जिनमें आम लोग रह रहे थे, वो इमारतें धराशायी हो गई हैं। लेकिन क्या हसन नसरल्लाह इस हमले में मारा गया है, इस बारे में अभी तक कोई भी कंफर्मेशन नहीं है। कंफ्लिक्टिंग रिपोर्ट्स आई हैं, कुछ का कहना है कि बिल्कुल सेफ है हसन नसरल्लाह और बाकी जो लोग वहां पर मौजूद थे, जबकि कुछ रिपोर्ट्स ये कहती हैं कि जिस तरह का हमला था उसमें वहां पर जो भी मौजूद था उसके बचे रहने की संभावना जो है वो बहुत कम है। लेकिन ये जरूर है कि जिस तरह से बिल्डिंग जो है वो धराशायी हुई है इस हमले में, मिसाइल हमले में इजराइल के, उसमें आम लोगों के मारे जाने की बड़ी संख्या में आशंका जताई जा रही है। मौके पर जो फायर सर्विसेज हैं, जो रेस्क्यूअर्स हैं, वो सभी मौजूद हैं और वहां से वहां पर अभी भी धुआं, आग, ये सब कुछ देखा जा रहा है। ये भी अब सामने आया है कि इस ऑपरेशन के लिए, इस डीकैपिटेशन स्ट्राइक, यानी डीकैपिटेशन यानी जो हिजबुल्लाह है उसका सर काट देने का की जो कोशिश है इस हमले के जरिए ये की गई है, तो इसके लिए ग्रीन सिग्नल जो है benjamin netanyahu ने, जो कि इस वक्त यूएन में भाग लेने के लिए, यूएनजीए में भाग लेने के लिए न्यूयॉर्क में मौजूद हैं, उन्होंने दी और उनकी तस्वीरें भी पीएमओ से रिलीज की गई हैं ये कॉल लेते हुए कि ये हमला होना चाहिए। दूसरी तरफ अमेरिका का जो रक्षा मंत्रालय है उसने बिल्कुल साफ किया है कि उसका इस हमले से कोई लेना देना नहीं है, वो किसी प्रकार से इसमें शामिल नहीं है। इनफैक्ट अमेरिका को इस हमले के बारे में तब पता चला जब अमेरिका के रक्षा मंत्री जो हैं वो इजराइल के रक्षा मंत्री से कुछ ही देर पहले फोन पर बात कर रहे थे और तब ये हमला चल रहा था। और उनका ये भी कहना है रक्षा मंत्रालय, अमेरिकी रक्षा मंत्रालय का कि अभी अभी ये घटना हुई है कुछ ही देर पहले, क्या स्थिति है इस बारे में जानकारी ली जा रही है। जहां तक सीज फायर की बात की आपने, सीज फायर की कोशिश अमेरिका कर रहा था 21 दिन के एक टेम्पररी सीज फायर की, लेकिन उसको इजराइल ने सिरे से खारिज कर दिया। यहां तक कि विदेश मंत्री जो है इजराइल के, उन्होंने साफ कहा कि जब तक इजराइल की जीत नहीं होती है तब तक ये हमले जारी रहेंगे। जीत का मतलब ये कि हिजबुल्लाह को इस तरह से नष्ट किया जाए कि जो उत्तर इजराइल में रहने वाले इजरायली है वो बिल्कुल सुरक्षित तौर पर निश्चिंत होकर अपने घर लौट सके। लेकिन कुल मिलाकर अभी जो ये हमला हुआ है ये बहुत बड़ा हमला हुआ है। निशाना हसन नसरल्लाह थे, तो इसका ये मतलब है कि एक तो पहले ये साफ होगा कि क्या उन्हें कोई इंजरी आई है या फिर वो सही सलामत है या कोई और यहाँ पर चीज हुई है। तो एक तो वो कंफर्मेशन आना अभी बाकी है। दूसरी तरफ ये एक बहुत क्लियर सिग्नल है कि अब ये लड़ाई जो है वो बहुत ज्यादा एस्केलेट हो सकती है। इजराइल से ये भी खबरें आई हैं कि कई यूनिट्स जो कि रिजर्व्ड, उनकी रिजर्विस्ट जो फोर्सेस हैं उनको बुलाया जा रहा है अब, क्योंकि ये खतरा है कि बहुत तेज इसका जवाबी हमला जो है बाकी जिसमें ईरान भी शामिल है वो भी कर सकते हैं अब इजराइल पे।
जी
तो ये अभी इसमें और भी कंफर्मेशंस बाकी है इसमें कि हसन नसरल्लाह के बारे में, लेकिन निश्चित तौर पर एक बड़ा हमला है और इजराइल की कोशिश है कि अभी जो अस्त व्यस्त हालात हैं हिजबुल्लाह के अंदर उसका ज्यादा से ज्यादा फायदा उठाया जाए।
जी कादम्बिनी, इस पूरी जानकारी के लिए बहुत बहुत शुक्रिया। तो इजरायली सेना ने लेबनान की राजधानी बेरूत में टारगेटेड स्ट्राइक करके Hezbollah Chief हसन नसरुल्लाह को निशाना बनाया है। तस्वीरें आप स्क्रीन पर देख सकते हैं।